हेलो बच्चों नमस्कार, कैसे हैं आप सभी। आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे, उम्मीद है जबरदस्त जिंदाबाद होंगे। यूपीएसआई पचानवे सौ चौंतीस पोस्ट वो भर्ती जो आधे से ज्यादा धांधली से भरी गई होगी, इसमें कोई शक नहीं है। सरकार से विशेष अपील इस वीडियो के माध्यम से यही है, सरकार उन नकलचियों की सीबीआई या जो भी अपने तरीके से जांच करानी चाहती हो सीबीआई को दो या फिर एसटीएफ को दो, जो भी जांच कर सकता है इस भर्ती की वो जांच होनी चाहिए। साल दो हज़ार इक्कीस में भी ये मुद्दा उठाया था विवेक सर ने, बहुत बड़े लेवल पर ये मुद्दा उठाया था। क्या हुआ था, गाड़ी में बैठा के विवेक सर को ले गए थे, है ना, और अपने समक्ष विवेक सर को तरह तरह की यातनाएं दी, तरह तरह का उनसे मतलब दुर्व्यवहार किया, बोला कि भाई आपकी जो कैरियर है, आपका जो लाइफ है उसे बर्बाद कर देंगे, उसे स्पॉइल कर देंगे। विवेक सर इतने जब सक्षम नहीं थे साल दो हज़ार इक्कीस में, तो फिर उन्होंने क्या समझा, उन्होंने सोचा कि थोड़ा पीछे ही हट जाते हैं, मामला थोड़ा अच्छा हो जाएगा। लेकिन यूपी कांस्टेबल की जब भर्ती आई, बड़े पैमाने पर लीक हुई, सभी का साथ आया और उस समय विवेक सर के साथ और लोगों का साथ नहीं था जो कांस्टेबल की भर्ती में विवेक सर को साथ मिला था। लेकिन यूपीएसआई भर्ती अगर अभी भी इसकी जांच हो जाती है, क्योंकि राजस्थान में आपने देखा बड़ा घोटाला हुआ है, तो आप ये सोच सकते हैं कि यूपीएसआई दो हज़ार इक्कीस पचानवे सौ चौंतीस पोस्ट, जिसमें एग्जाम दो नवंबर को सॉरी दो दिसंबर को अंतिम एग्जाम हुआ था, बड़े पैमाने पर लीक हुआ, बड़े पैमाने पर, और छात्रों ने, सभी लोगों ने, हम लोगों ने इस बात को हाईलाइट करने में कोई भी कोई भी दिक्कत, कोई भी परेशानी नहीं समझी, लगातार इस मामले को हाईलाइट किया। इको गार्डन में बहुत दिन बच्चों ने धरना दिया, लेकिन सरकार ने यहां एक भी नहीं सुनी, अपने एक भी नहीं सुनी। लिहाजा सरकार ने छात्रों पर यह आरोप और लगाया कि ये वो लोग हैं जो वहां बैठे हुए हैं इको गार्डन में, जिनका स्कोर डाउन रहा है, जो एग्जाम में अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पाए हैं, ये आरोप लगाया। तो क्या कांस्टेबल में सारे बच्चे जो वहां इको गार्डन में पहुंचे थे, सबका पेपर खराब गया था क्या? सब अपने आपे को बचाने के लिए गए थे वहां, क्योंकि इसमें बड़े पैमाने पर लीक हुआ कांस्टेबल का एग्जाम। एक सौ सैंतालीस सवाल, एक सौ चालीस सवाल, एक सौ सत्रह सवाल तक लीक हो गए थे डेढ़ सौ सवाल में से। तो कैसे कौन बच पाएगा, आप ये बताइए नकलचियों से। तो हम अपनी इस वीडियो के माध्यम से सरकार से आग्रह करना चाह रहे हैं, भाई सभी लोग जो बड़े बड़े यूट्यूब चैनल है, छोटे छोटे यूट्यूब चैनल है, अपने यूट्यूब चैनल से, अपने अकाउंट से वीडियो बनाओ, UPSI, UPSI needs CBI या एसटीएफ इन्वेस्टिगेशन, जो भी है। ट्विटर पे चाहो ट्विटर पर पोस्ट डालो, जितनी डाल सको, जहां से डाल सको। और सबसे बड़ी चीज है, यहां पर भी नेता और मंत्रियों से अगर मुलाकात हो जाए तो बड़ा काम हो जाएगा, क्योंकि कोर्ट से ऑलरेडी आप हार चुके हो, तो कोर्ट से ऑलरेडी आप हार चुके हो, कोर्ट से तो आप लोगों को लाभ मिलने वाला है नहीं।
क्योंकि कोर्ट ने भी सरकार के पक्ष में फैसला दे दिया, उसने भी आपके सबूत, जो स्क्रीन शेयरिंग के सबूत और भी काफी सारे सबूत इकट्ठे किए थे उस समय। अब तो मुझे भी सबूत बहुत कम याद हैं, उस समय बहुत सारे सबूत इकट्ठे थे। किसी का नाम दूसरा है ना, किसी का नाम दरोगा भर्ती ही आ गया, ऐसे भी धांधली। एक बच्चा जो जेल में है उसका नाम लिस्ट में आ गया, और कितने बड़े लेवल की धांधली चाहिए? ये कम थे क्या सबूत धांधली के? तो मैं अपनी इस वीडियो के माध्यम से यही अपील, यही आग्रह सरकार से, योगी सरकार से करना चाहूंगा, ये यूपीएसआई की पचानवे सौ चौंतीस की जो भर्ती हुई थी उसकी एक बारी जांच करा लीजिए। इसमें कम से कम मैं कहूंगा आधे दरोगा ऐसे होंगे जो फर्जी होंगे। तो उन मेरे से तो चाहे दस निकले, आपके से चाहे दस निकले, लेकिन जांच हो जानी चाहिए। हम तो नहीं करे आधे होंगे, हम तो ये मान रहे दस बीस पचास चालीस कुछ तो हैं बेईमानी से लगे हुए, उन बेईमानी वालों को बाहर करो और इनके स्थान पर जो भी ईमानदारी से कैंडिडेट आते हैं मेरिट डाउन करके उन कैंडिडेट को अंदर कर लो। देखिए मैं थोड़ा सा आप लोगों को इसका विश्लेषण बताता हूं। यूपीएसआई पचानवे सौ चौंतीस पोस्ट की सीबीआई जांच हो, ये छात्रों के संघ के द्वारा, छात्रों की यूनिटी ने मांग की है कि इस भर्ती की जांच हो जानी चाहिए और हम अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से ये ही कह रहे हैं कि भाई इसकी जांच हो जानी चाहिए, हो जानी चाहिए, हो जानी चाहिए। चोरों को पकड़ो जो इसमें चोर लगे हुए हैं, बात बाकी जो सही कैंडिडेट लगा हुआ है उससे कोई मतलब नहीं है, है ना। जो चोर है केवल उसको पकड़ लो और ये साबित कर लो कि हाँ उसमें भी चोरी हुई थी, क्योंकि जितनी भी भर्ती हुई है, जिसके भी शासनकाल में हुई है, हाल फिलहाल में सब में चोरी है। तो आप यूपीएसआई भर्ती को कैसे सेफ बता रहे हो? तो उसको भी चोर, उसमें भी चोर शामिल है, उन चोरों को पकड़ो, क्योंकि राजस्थान में चोर पकड़े जा रहे हैं लगातार दरोगा भर्ती में, ठीक है ना। कितनी संख्या में होंगे एक अंदाजा है मोटा मोटा, लगभग चार हजार के आसपास जरूर होंगे अगर जांच हो तो, है ना। होने के लिए सौ हो दो सौ हो कह नहीं सकते, लेकिन एक मोटा सा अंदाजा आपको बता के चल रहा हूं, क्योंकि बड़े पैमाने पर लीक था। एक सौ पचपन पचपन सवाल तक सही थे, एक सौ पचास सवाल तक सही थे, एक सौ साठ में से जो पॉसिबल ही नहीं थे किसी भी कीमत पे, ठीक है ना। जब भी सरकार के कान पे जूं नहीं रेंगती थी बिल्कुल भी। आगे तो कितनी संख्या में होंगे बता दिया मैंने। क्या भर्ती दोबारा होगी? तो देखिए भर्ती दोबारा होना तो पॉसिबल मुझे नहीं लगता कि है, मुझे नहीं लगता कि है। केवल जांच हो सकती है और जांच के बाद में अगर दोषी ज्यादा संख्या में है, सरकार चाह रही है कि ये बिल्कुल तरी, पूरी तरीके से दोबारा से हो, तो बिल्कुल हो सकती है। क्या पहले नहीं हुआ? ऐसा हुआ है और अभी भी हो रहा है। राजस्थान वाला ही हाल देख लो, अभी भी हो रहा है, है ना। तो बिल्कुल अगर ऐसा हो जाता है, सरकार ये साबित कर दे कि इसमें बिल्कुल भी नकल नहीं हुई, तो इस भर्ती को जो कहते हो रहने दो। और अगर बड़े पैमाने पर पाए जाते हैं तो फिर दोबारा कराओ, क्या फर्क पड़ रहा है बताइए। नकल से भरोगे? सरकार जबकि अपना एक रुतबा कायम करती है, निष्पक्ष पारदर्शी तरीके से भर्ती कराते हैं। ये पारदर्शी तरीका था साल दो हज़ार इक्कीस में भर्ती कराने का, नकलचियों को दरोगा की वर्दी पहनाने का।
ये पारदर्शी तरीका था। तो पारदर्शी तरीका कौन सा है फिर यार हमें बता दो उसे। तो देखो आगे क्या भर्ती दोबारा होगी, इस पे मैंने जवाब दे दिया है। क्या करना होगा, तो क्या करना है, आप लोग ट्विटर के माध्यम से सरकार तक लगातार अपनी आवाज बुलंद करते रहिए। दूसरा चीज और क्या करना है, जैसे आपने कांस्टेबल के एग्जाम में किया था ज्ञापन वगैरह, जैसे आपने कांस्टेबल के एग्जाम में नेताओं के साथ मुलाकात की थी, नेताओं से इस भर्ती के संबंध में, कांस्टेबल वाली भर्ती के संबंध में आपने जाके तीन साल का एज में रिलैक्सेशन मांगा, मिल गया, ठीक है। विवेक सर की मदद से और नेताओं की मदद से और भी काफी सारे टीचर की मदद से आपने री एग्जाम कराने की अपील की, हो गई। तो क्या ये नहीं हो सकती? अगर अपील में दम होगा तो बिल्कुल होगा। सभी लोग अपने यूट्यूब चैनल से एक एक वीडियो बनाएंगे, इस बात को आप लोग शेयर करो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा। सभी लोग अगर एक एक वीडियो बनाते हैं अपने अकाउंट से तो ये मामला भी फिर से हाईलाइट होने लगेगा और कुछ हो सकता है। अब क्या होगा, मेरी वीडियो दो हज़ार तक चार हज़ार तक पहुंचेगी, दबके रह जाएगी, कोई फायदा नहीं होगा। जब तक सभी के अकाउंट से वीडियो नहीं आ जाएगी, सबका साथ नहीं आ जाएगा, तब तक कुछ भी हो पाना पॉसिबल नहीं होगा। अकेले मेरे कहने से यहाँ कुछ नहीं होने वाला है, या फिर अकेले विवेक सर के कहने से कुछ नहीं होने वाला है। सभी लोग आएंगे तभी कुछ हो पाएगा, ठीक है ना। तो सभी लोगों से रिक्वेस्ट डालिए भाई, सभी लोगों से अपील कीजिए। आप लोग सभी चैनलों से जुड़े हुए हैं, इतना तो मुझे पता है। जो मेरी वीडियो देख रहा है वो आर डब्ल्यू की वीडियो भी देख रहा होगा, एग्जामपुर वालों की वीडियो भी देख रहा होगा, और भी यूपी एग्जाम वाला, रामजी की पाठशाला, ढेर सारे, है ना, यहाँ तक कि कुमार गौरव सर की वीडियो भी देखते होंगे, गगन प्रताप सर की वीडियो भी देखते होंगे, राकेश यादव सर की वीडियो भी देखते होंगे। तो सभी से और भी हैं मैथ्स के अच्छे अच्छे मतलब टीचर हैं यूट्यूब पे, रीजनिंग के अच्छे अच्छे टीचर हैं, हिंदी के अच्छे अच्छे टीचर हैं, reasoning with Arun, Hindi with Arun, है ना। सभी लोगों से आप लोग रिक्वेस्ट डालिए इस एग्जाम की फिर से जांच कराने के लिए कि अगर चोर पकड़े जाते हैं और आप लोगों को बैठने का यहाँ पे मौका मिलता है तो बहुत बड़ी बात हो जाएगी। ये सबसे बड़ी बात तो ये हो जाएगी कि चोर पकड़े जाएंगे, चोर ना लगने पाए एक भी। अपनी इस वीडियो के माध्यम से फिर से अंत में यही आग्रह करूंगा, यही अनुरोध करूंगा योगी सरकार से भी, जो नेता अधिकारी मंत्री हैं उनसे भी कि इस भर्ती के एक बारी जांच जरूर करा लो, ठीक है ना। जब छात्रों ने आरोप लगाया है तो कुछ जरूर होगा इस भर्ती में, ऐसा इनवैलिड गतिविधि जरूर होगी जो छात्रों के द्वारा इसमें अपील आई है, है ना, आवाज उठाई है, तो एक बार जांच कराने में कोई भी आपको परहेज नहीं होना चाहिए। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।